हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। देखिए, आज के लेक्चर में हम देखेंगे क्रमागत बट्टा, जो कि लाभ हानि का एक टॉपिक है, और sscgd के एग्जाम में यहाँ से एक क्वेश्चन 100% आपको मिलेगा आने वाली किसी भी शिफ्ट में। तो आप, हम इसको एक क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से देखेंगे, आपको जो मेथड पसंद आए आप उसको पेपर में यूज कर सकते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है 40% और 20% की दो क्रमागत छूटें दी गई हैं, अपन को एक एकल छूट बतानी है, मतलब सिंगल छूट क्या आएगी। तो इसका जो पहला जो तरीका है वो है, इसका फॉर्मूला होता है ए प्लस बी माइनस का ए बी बटे में 100। ए मतलब पहली छूट, पहली छूट है 40 की, दूसरी है, दूसरी जो छूट है वो है आपके सामने 20 की, 40 प्लस 20 माइनस का 40 गुना 20 बटे 100। तो एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, कितने आ गए? 60 माइनस 8 यानी कि 52% की क्या आ गई, छूट आ गई। आंसर कौन सा है? 52%। ठीक है, अब इसका दूसरा मेथड देखते हैं। देखिए दूसरा मेथड, मैंने मान लिया क्रय मूल्य क्या है 100, छूट मिली है 40 की, तो मतलब 40% कम कर दिया तो कितनी हो गई चीज हो गई 60, कितनी हो गई 60। अब इस पे छूट मिल गई कितने की दोबारा से 20% की, तो मतलब 60 का 20% कितना, 60 गुणा 20 बटे 100, एक जीरो से एक जीरो मतलब 5 बार गया, तो 12 रुपये और कम कर दिए। भाई 60 का 20% कितना होता है 12 रुपये, तो 12 कम कर दिए, कितने की चीज हो गई 48 की, मतलब 100 रुपये उस पर अंकित मूल्य था, 48 रुपये में बेचा गया है, तो छूट कितने की मिल गई 52 की। आंसर क्या आ गया 52%, दोबारा आंसर 52% आ गया। एक चीज ध्यान रखना, छूट हमेशा मिलती है आपको अंकित मूल्य पे, ना कि क्रय मूल्य पे। क्रय मूल्य पे मिलता है लाभ और हानि, तो छूट किससे मिलेगी अंकित मूल्य पे। देखिए अगला मेथड देखते हैं इसका। ठीक है, चालीस परसेंट, चालीस परसेंट छूट, इसको अपन क्या लिखते हैं चालीस बटे सौ यानी कि दो बटे पाँच, दो बटे पाँच की छूट। फिर बीस परसेंट, बीस परसेंट छूट मतलब बीस बटे सौ यानी कि एक बटे पाँच छूट। दो बटे पाँच छूट का मतलब क्या है, यहाँ पे एमआरपी यानी कि अंकित मूल्य और क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य का अनुपात। दो बटे पाँच छूट का मतलब है कोई चीज 5 थी, 2 की छूट मिली तो कितने बेची 3 में। एक बटे पाँच छूट का मतलब क्या है, कोई चीज 5 थी, कितने बेची एक की छूट से 4 में। गुणा कर लो यहाँ पे और यहाँ पे, तो यहाँ पे 25 अनुपात 12, मतलब कोई चीज 25 की थी तो कितने की बड़ी वो 12 की, तो छूट कितने की दी 13 रुपए की। 13 रुपए की छूट मिली किससे 25 से, गुणा में 100, क्रय मूल्य अपन अंकित मूल्य में निकालते हैं ना, ये अपन को छूट आ गई। तो देखो 25 चौका 100, आंसर कितना आ गया 52%। यह है तीसरा मेथड। अब इसका चौथा मेथड देखते हैं। भाई जब भी हमको छूट निकले तो क्या करेंगे, 100 में से घटा दो, 100 माइनस 100 गुणा, देखिए दो बटे पाँच, पाँच में से दो चीज चली गई, पाँच में से दो की छूट देगी तो बची कितनी, तीन बटे पाँच। फिर पाँच में से एक की छूट दे दी, बची कितनी, चार, तो चार बटे पाँच। अब देखो पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, कितना आ गया, सौ माइनस अड़तालीस, आंसर कितना आ गया, बावन प्रतिशत। देखिए हमने इस क्वेश्चन को चार मेथड से कराया, लेकिन मेरे लिए सबसे बेस्ट मेथड ये वाला है। जब भी दो क्रमिक छूट आ जाए तो हम इस मेथड से A plus B minus A B से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला क्वेश्चन है तीन क्रमागत छूट का। एक क्वेश्चन आएगा, ये हंड्रेड परसेंट किसी ना किसी शिफ्ट में ये क्वेश्चन जरूर आएगा कि पहले पचास परसेंट की छूट है, फिर तीस परसेंट की, फिर बीस परसेंट की, हमको एक कल छूट बतानी है। तो पहला मेथड तो ये है कि देखो पहले इन दोनों का ए प्लस बी लगा लो, फिर जो रिजल्ट आए उसमें ए प्लस बी लगा दो और इसमें लगा दो। मतलब पहले तो पहली दो संख्या में ए प्लस बी लगा दो, फिर जो आंसर आए उसको फिर इस वाले में ए प्लस बी लगा दो। कैसे देखो, पहले मैं लगा रहा हूँ पचास परसेंट और तीस परसेंट में ए प्लस बी, तो फॉर्मूला क्या था, A plus B minus A B बटे में सौ। तो देखो क्या आया, पचास प्लस तीस माइनस का पचास गुणा तीस बटे सौ, तो ये आ गया। देखो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, अस्सी माइनस पंद्रह यानी कि पैंसठ। अब ये जो पैंसठ आया है इसमें और इस वाले में ए प्लस बी लगा दो, तो पैंसठ प्लस बीस माइनस का पैंसठ गुणा बीस बटे में सौ, तो कितना आ गया, पिचासी माइनस एक सौ तेरह सौ बटे में सौ, दो जीरो से दो जीरो, पिचासी माइनस तेरह कितना आ गया, बहत्तर। आंसर क्या आ गया, बहत्तर परसेंट। एक तरीका तो इसका ये है। दूसरा तरीका देखिए, मैंने मान लिया सौ रुपए की क्रैम, सौ रुपए क्या है एमआरपी, सौ पे पचास परसेंट की छूट मिली है, तो सौ, सौ पे पचास परसेंट गए तो कितना बचा, पचास। अब पचास पे तीस परसेंट की मिली है, पचास का तीस परसेंट होता है कितना, पंद्रह, तो पैंत कितने की चीज पड़ गई, पैंतीस की पड़ गई। अब पैंतीस पे कितने परसेंट छूट मिली है, पैंतीस में मिली है बीस परसेंट की, कितने की, बीस परसेंट की। तो पैंतीस का बीस परसेंट कितना होता है निकाल लो, पैंतीस गुणा बीस बटे सौ यानी कि सात रुपए की छूट मिली है। तो पैंतीस में सात गए तो कितने हो गए चीज, अट्ठाईस, मतलब सौ रुपए की चीज थी, अट्ठाईस में बेची, छूट कितने की हो गई, बहत्तर रुपए की। अपन ने ये तो देखा है क्वेश्चन में आंसर क्या आ रहा है, बहत्तर परसेंट। इसका तीसरा देखो सॉल्यूशन, रेशियो बनाओ। रेशियो कैसे, रेशियो ऐसे कि भाई पचास परसेंट है, पचास परसेंट क्या बोल सकते हैं, एक बटे दो, तीस परसेंट क्या बोल सकते हैं, तीन बटे दस, फिर बीस परसेंट क्या बोल सकते हैं इसको, एक बटे पाँच। यहाँ पे एमआरपी और यहाँ पे विक्रय मूल्य, एक बटे दो की छूट है, मतलब दो में से एक छोड़ दी तो कितने में बेची, एक में, दो अनुपात एक, दस, तीन बटे दस छूट है, मतलब दस की चीज कितने में बेची है, सात में। फिर एक बटे पांच की छूट है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि पांच की चीज थी कितने में बेची, चार में, गुणा करो, सौ अट्ठाईस, मतलब सौ एमआरपी था, अट्ठाईस में बेचा, छूट कितने की? बहत्तर की। देखो ये तीसरा मेथड से भी हो गया। चौथा मेथड देखिए इसका, सौ में से घटा तो सौ माइनस सौ गुणा, देखिए दो में से एक चीज गई, बची कितनी? एक बटे दो। फिर दस में से तीन चीज गई, बची कितनी? सात बटे दो, सात बटे दस सॉरी। फिर पांच में से एक चीज गई, बची कितनी? चार बटे पांच। नीचे सौ ऊपर सौ घटा दो तो सौ माइनस अट्ठाईस कितना आ गया? बहत्तर। देखिए इस सवाल को मैंने चार मेथड से करा है, आप चाहे तो इसी सवाल को ऑप्शन से कर सकते हैं, पांचवा मेथड और हो सकता है। ये बहुत काम की चीजें हैं, लेकिन अभी भी मैं बता रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन है, एक वस्तु पर अंकित मूल्य दो हजार रुपये है, कितना है? दो हजार, लेकिन दुकानदार ने बीस प्रतिशत की छूट दी तो उसने वस्तु को कितने में बेचा, मतलब विक्रय मूल्य निकालना है। देखिए बीस परसेंट कितना होता है? एक बटे पाँच, एक बटे पाँच की छूट मतलब कोई चीज पाँच की थी, कितने में बेची? चार में। एमआरपी कितना है? पाँच, एसपी मतलब विक्रय मूल्य कितना है? चार, लेकिन दे कितना रखा है एमआरपी? दो हजार। तो पाँच को दो हजार बनाने के लिए किससे गुना करूं? चार सौ से। तो यहां भी किससे गुना करूंगा? चार सौ से। आंसर कितना आ गया? सोलह सौ रुपये। तो कितने में बेचा? सोलह सौ में। देखिए कितने इजी सवाल है, ठीक है। आगे देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, अट्ठाईस प्रतिशत की छूट देने के बाद एक वस्तु का विक्रय मूल्य तेरह हजार तीन सौ बानवे रुपए है, वस्तु का अंकित मूल्य ज्ञात करो। अब इसमें क्या निकालना है? अंकित मूल्य निकालना है। तो अट्ठाईस परसेंट क्या होता है? अट्ठाईस परसेंट होता है अट्ठाईस बटे में सौ, यानी कि अगर इसको मैं ऑल सोल्व कर दूं क्या आएगा? चौदह बटे पचास, यानी कि सात बटे पच्चीस। सात बटे पच्चीस छूट का मतलब क्या है? अगर मैं इसको एमआरपी और उसमें लिखूं तो एमआरपी अनुपात एसपी, तो पच्चीस की चीज थी, सात की छूट दे दी, कितने बेची होगी बताओ? अट्ठारह में। लेकिन अट्ठारह की जगह किसमें बेची हुई है? ये बेची हुई है आपके तेरह हजार तीन सौ बानवे में। तो अट्ठारह की वैल्यू कितनी है? तेरह हजार तीन सौ बानवे। अपन को निकालनी है पच्चीस की वैल्यू, सोल्व करो, तेरह हजार तीन सौ बानवे बटे अट्ठारह गुणा में पच्चीस, सोल्व करिए। देखिए अट्ठारह एकम अट्ठारह, अट्ठारह छिक्के एक सौ आठ, अट्ठारह सत्ता एक सौ छब्बीस, बचे कितने? सात, अट्ठारह चौक बहत्तर, फिर अट्ठारह चौक बहत्तर, तो पच्चीस गुणा सात चौवालीस ये आएगा अट्ठारह हजार छह सौ रुपये। देखिए कितनी जल्दी ये सवाल हो गए, सारे सवाल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में आए हुए हैं sscgd में। तो अगर हमें बेसिक पता है ना कि अगर छूट किस पे मिलती है, छूट मिलती है अंकित मूल्य पे, तो हम इन क्वेश्चनों को बहुत आसानी से सोल्व कर सकते हो। एक क्वेश्चन छूट का हंड्रेड परसेंट आएगा। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।